ये तो होली से दो दिन पहले इतना खुशी का मोका आ गया कि हर्याना की जनता दो बार होली मनाएगी आज होली का जसन जो डबल हो गया आज हर्याना की जनता होली मना रही है और इतना खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं है कि चोदरी पुपेंदर सिंग हुड़ा को जब से हर्याना के चुनाओ की बागडोर सोपी है तो हर्याना की जनता में खुशी की लहर दोड़ पड़ी है और चारो तरफ हुड़ा साब जिंदाबाद के नारे आज लगाये राज जा रहे हैं पूरे हर्याना में कॉंग्रेस पार्टी को दुबारा से एक नई उर्जा मिली है राहुल गांदी का पूरा हर्याना धन्यवाद करता है तो चोदरी पुपेंदर सिंग हुड़ा जी को हर्याना में ताल मेल कमेटी का चेर्मेन बनाया है और जो हर्याना के चुनाओ की बाग दोर सोपी है हर्याना में खुजी की लेर दोर गई है और आने वाली दस की दस लोकसबाद सीटे भुपेंदर हुड़ा जी राहूल गांदी की जोली में डालेंगे कहीना कई आप भी सोनीपत लोकसबाद सीटे जो अपनी ताल ठपने जा रहे है क्या लगता आपके जी पूसर अबर पार्टी हमारे वो मोका देगी तो हम भी सोनीपत की सीट राहूल गांदी जी की और भुपेंदर हुड़ा जी की जोली में डालेंगे ये तो चोदरी पुपेंदर सिंग हुड़ा जी लड़ें चुनाओ या मेरे वो मोका दे भारी बहुमत से कॉंग्रेस पार्टी यहां से जीत की जाएगी लेकित कहीना कही कार्या करता आलाग लग जसन मना रहे है तेकि सारा हर्याना जसन में डूपा हुआ है जब से एक खबर फैली है तो जो जहां वहीं जसन मना रहा पूरा हर्याना जसन में डूपा हुआ चोदरी पुपेंदर सिंग हुड़ा जी के बंडे से कार्या करताओं में एक दम से खुशी की लहर दोड़ पड़ी और यह निश्चित हो गया कि आने वाले मुख्यमंत्री चोदरी पुपेंदर सिंग हुड़ा होगे और कॉंग्रेस की सरकार होगी जब अर्याना में भी दानसभा के चुनाव होगे और अब 10 की 10 सीट कॉंग्रेस पार्टी जीत के लाए